Chhattisgarh Rojgar News में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं बेरोजगारी भत्ता योजना में आप किस तरीके से registration कर सकते हैं। अगर आप बेरोजगारी भत्ता योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले registration करना होगा। तो registration की प्रक्रिया के संबंध में जो है आज इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। सबसे पहले आप अपने मोबाइल, कंप्यूटर या लैपटॉप पर किसी भी एक ब्राउज़र का जो है इस्तेमाल कर सकते हैं जिसकी मदद से आप अच्छे से इंटरनेट चला पाएँ। हम आपको क्रोम ब्राउज़र की सहायता से registration करने की प्रक्रिया को बता रहे हैं। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद सर्च टाइप पर berojgari bhatta dot C G dot nic की official website को ओपन करना है। इनकी official website को ओपन करने के लिए आपको berojgari bhatta dot C G dot N I C की टाइप करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर सर्च करेंगे आपके सामने Chhattisgarh स्टेट सेंटर की जो है official website ओपन हो जाएगी। इसी पर आपको क्लिक यहाँ पर करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने बेरोजगारी भत्ता योजना से जुड़ी उनकी official website जो है ओपन हो जाएगी। और इस official website में जिन अभ्यर्थियों को नहीं पता कि बेरोजगारी भत्ता योजना के लिए क्या-क्या नियम और शर्तें रखे गए हैं, इसके संबंध में भी आप जानकारी यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके ले सकते हैं कि पात्रता की शर्तें क्या रखी गई हैं, अपात्रता की शर्तें क्या रखी गई हैं, आवेदन की प्रक्रिया किस तरीके से होगी, आप क्या-क्या दस्तावेज जो है आपको अपलोड करने होंगे, उस संबंध में सारी जानकारी जो है यहाँ पर official website पर बताई गई है। अगर आप बेरोजगारी भत्ता योजना के लिए registration करना चाहते हैं तो सबसे पहले नया खाता बनाए पर आपको जो है क्लिक यहाँ पर करना होगा। सबसे पहले यहाँ पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपका बेरोजगारी भत्ता योजना से जुड़ी नई जानकारी के लिए जो है यहाँ पर पोर्टल ओपन हो जाएगा। इस पोर्टल को जैसे ही हम जूम आउट करेंगे आपके सामने नया खाता बनाने वाली जो छोटी सी ऑप्शन जो है दिखाई देगी। इस पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने दोबारा से एक नया पोर्टल जो है ओपन हो जाएगा। आपकी जो पेज है रीडायरेक्ट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आप मोबाइल नंबर जो है लिखा होगा। तो जो भी अभ्यर्थी बेरोजगारी भत्ता योजना में जो है अपना registration करवाना चाहते हैं उनके पास मोबाइल नंबर होना चाहिए। जो भी मोबाइल नंबर है वो आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए और साथ ही साथ उनके पास ईमेल आईडी होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर जो है टाइप करना होगा। तो जो भी अभ्यर्थी यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप करेंगे उनके में जो है एक ओटीपी जनरेट होगा। ओटीपी किसी कारणवश जो है यहाँ पर जनरेट नहीं हो रही है तो आप ओटीपी की जगह में हम आपको एक नया ओटीपी बताएंगे, उसका इस्तेमाल करके आप इसके लिए registration कर पाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर अपना जो है आप अपना मोबाइल नंबर जो है टाइप यहाँ पर करेंगे। हम अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर जो है टाइप कर रहे हैं। उसके बाद जो है ओटीपी भेजे पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही यहाँ पर ओटीपी भेजे पर क्लिक करेंगे तो ओटीपी सफलतापूर्वक मोबाइल नंबर यहाँ पर दिखाया जाएगा, में भेज दिया गया है, इस तरीके से मैसेज आ जाएगा। तो अगर आपके में ओटीपी आ जाता है तो आप इसके जगह पर जो है ओटीपी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ओटीपी नहीं आता है तब आप यहाँ पर एक, दो, तीन और चार इस तरीके से ओटीपी जो है यहाँ पर टाइप करेंगे और ओटीपी सत्यापित करें पर जो है आपको क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके जो है यहाँ पर बता दिया जाएगा, आगे पेज जो यहाँ पर खुल जाएगा, आपको पासवर्ड बनाने के लिए जो है यहाँ पर बोला जाएगा और आप इस तरीके से सेव करने के बाद जो है आप इसके लिए registration कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आठ कैरेक्टर का जो है आपको पासवर्ड बनाना होगा। तो जो भी अभ्यर्थी इसके लिए registration करवाना चाहते हैं उनको जो है यहाँ पर पासवर्ड जनरेट करना होगा। तो जो भी अभ्यर्थी हैं जो इसके लिए registration करेंगे वे जो है यहाँ पर अपना आठ कैरेक्टर का जो है पासवर्ड यहाँ पर बना लें। हम यहाँ पर अपना आठ कैरेक्टर का जो है पासवर्ड यहाँ पर बना लेते हैं। उसके बाद आगे यहाँ पर आपको सेव करने पर क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप सेव करने पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको एक जो है नया मैसेज यहाँ पर दिखाई देगा कि Chhattisgarh Berojgari Bhatta Yojana में आपका पंजीयन सफलतापूर्वक हो गया है। आवेदन करने के लिए पंजीकृत मोबाइल नंबर और पासवर्ड प्रविष्ट करके लॉगिन करें। तो इस तरीके से जो है आप अपना registration कर सकते हैं। और जो भी आपने पासवर्ड यहाँ पर आपने बनाया हुआ है उन पासवर्ड को कहीं कागज़ पर लिख के अच्छे से रख लें। उसके बाद जो है आपको दोबारा से लॉगिन यहाँ पर करना होगा। दोबारा से लॉगिन कर लेने के बाद जो है हम आपकी प्रक्रिया जो है आपको बता रहे हैं। तो जो भी अभ्यर्थी इस तरीके से जो है berojgari bhatta Yojana का लाभ लेना चाहते हैं वे जो है अपना registration करवा सकते हैं।